राधे राधे। आज हम लोग पामिस्ट्री के इस वीडियो में हाथों पर बनने वाले शत्रु विजय प्राप्ति के चिन्ह पर बात करेंगे। ये चिन्ह जिसके भी हाथों पर बनता है उसके सामने शत्रु टिक नहीं पाते हैं, या यूँ कह लीजिए कि शत्रुओं पर सफलता बहुत आसानी से मिल जाती है ऐसे व्यक्ति को। अब ऐसा व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में हो सकता है, जैसे कि अगर राजनीति या फिर पॉलिटिक्स में है तब भी इसके सामने वाले जो व्यक्ति खड़ा होगा इसके अपोजिट में, उसके मन पर ऐसे व्यक्ति की गहरी छाप या प्रेशर बिल्डअप होने लगता है। या अगर जैसे कोई ऐसा व्यक्ति बिजनेस कर रहा है तो इसकी जो अपोजिट साइड का व्यक्ति होगा उसके अंदर भी एक मन में इसकी गहरी छाप होगी, और मतलब कि हर क्षेत्र में ये सफलता दिलवाता है। खास तौर से जब कोई सामने उसके बिल्कुल टिक कर खड़ा हो या लड़ने के लिए तैयार खड़ा हो, चाहे वो कोर्ट कचहरी का केस हो, तब भी ये साइन सफलता दिलवाता है। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा। तो आज के टॉपिक में जो हमें सबसे पहला माउंट चाहिए वो है केतु पर्वत या फिर केतु माउंट। ठीक, तो वो कहाँ पर होता है? हथेली और कलाई जहाँ पर आपस में जुड़ रही है और जीवन रेखा के इस तरफ वाला पार्ट, मतलब कि अंगूठे के अपोजिट वाला पार्ट, ये जो चीज़ होती है, ये पार्ट या ये क्षेत्र, ये केतु पर्वत या केतु माउंट कहलाता है। इधर शुक्र पर्वत है, इधर चंद्र, उसके ठीक बीच में केतु पर्वत की स्थिति है। इसकी सही कैलकुलेशन के लिए एक पीछे वीडियो पड़ा हुआ है केतु पर्वत पर लकी मछली चिन्ह का, उसके हिसाब से आप एक कैलकुलेशन कर सकते हैं कि केतु पर्वत की स्थिति वास्तविकता में कहाँ पर होती है। ठीक, तो ये केतु पर्वत हो गया। अब दूसरा जो हमें माउंट चाहिए वो है जुपिटर माउंट या गुरु पर्वत। तो आपकी जो ये इंडेक्स फिंगर आप देख रहे हैं उसके ठीक नीचे ये जो पार्ट है ये जुपिटर माउंट या गुरु पर्वत कहलाता है। तो इसको लिख देते हैं गुरु पर्वत, और ये हो गया केतु पर्वत। अब देखिए दो चीज़ें हैं इसमें, गुरु माउंट या जुपिटर माउंट का डेवलप होना ज़रूरी है, और अगर विकसित नहीं है तो इस पर कोई एक शुभ चिन्ह हो जाए, जैसे कि स्टार का हो जाए, क्रॉस का हो जाए, या जितने भी गुरु पर्वत पर बनने वाले शुभ चिन्ह हैं। ठीक, उसके बाद में इस केतु पर्वत पर एक ध्वजा के रूप में चिन्ह ऐसे बनेगा, ये ऐसे बाहर आप देख लीजिए, पी नुमा एक आकृति रहेगी, ऐसे भी बन सकती है और ये ट्रायंगल शेप में भी बन सकती है कि ऐसे ट्रायंगल और ये।
तो ये दो चीज़ें अगर बनती हैं तो ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से एक शत्रु विजयी चिन्ह के रूप में बनता है और बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स रहता है। अगर ऐसे व्यक्ति के अत्यधिक शत्रु हैं तो सारे के सारों पर ये सफलता आसानी से प्राप्त कर लेता है। तो उम्मीद है आप अच्छे से समझ गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। राधे राधे।